दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। उत्तर प्रदेश विधानसभा के सातवें चरण के लिए जो 7 मार्च को होगा, उस सातवें चरण के मतदान का जो प्रचार था, इलेक्शन के लिए जो प्रचार था, आज शाम बंद हो गया। इस तरह से 10 फरवरी से 10 फरवरी से जो मतदान की प्रक्रिया चल रही थी वो 7 मार्च को खत्म हो जाएगी और उसके लिए प्रचार आज ही खत्म हो गया। इतना लंबा चुनाव, उत्तर प्रदेश का चुनाव दुनिया के किसी बड़े देश के चुनाव से भी लंबा। इलेक्शन कमीशन दावा कर सकता है कि उसने बड़ी तैयारी की, बड़ी पारदर्शिता है, बहुत निष्पक्षता है। कितनी निष्पक्षता, कितनी पारदर्शिता है, इस पर बहस करने से बेहतर है इलेक्शन जैसे तैसे हुआ उस पर हम बात कर लें। दोस्तों, इस इलेक्शन की दो बड़ी खास विशेषताएं नजर आ रही हैं। जितने लोगों से आप बात कीजिए, चाहे जिस पॉलिटिकल पार्टी के वो समर्थक हों, सब एक बात जरूर, नेताओं को छोड़कर वो सब आम लोग एक बात जरूर मानते हैं कि जनता में नाराजगी जरूर इस बार सत्ताधारी दल से है। ऐसी नाराजगी न तो 2014 के चुनाव में थी भारतीय जनता पार्टी से, न तो 2017 में थी, न तो 2019 के लोकसभा चुनाव में थी। तो ये अनप्रेसिडेंटेड, अगर 2014 से लेकर आज तक का रिकॉर्ड देखा जाए तो नरेंद्र मोदी जी, भारत के प्रधानमंत्री, उनकी अगुवाई में, उनके मार्गदर्शन में भारतीय जनता पार्टी जहां-जहां चुनाव लड़ती है, और जाहिर है देश भर में लड़ती है, मुख्यमंत्री कोई भी हो, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कोई भी हो, रोड शो से लेकर चुनाव रैली, चेहरा मोहरा हर जगह मोदी जी का इस्तेमाल करती है पार्टी। तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार और राज्य की सरकार दोनों से गहरी नाराजगी इस चुनाव में नजर आई लोगों में। इसीलिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि पता नहीं क्या होगा इस चुनाव में, क्योंकि इस चुनाव की एक विशेषता है, ये लहर कोई नहीं है चुनाव में, नाराजगी जरूर है। लहर शायद इसलिए भी नहीं दिखाई देती कि सत्ताधारी दल के खिलाफ जनता में जो असंतोष है उसको कभी भी मेन स्ट्रीम मीडिया जाहिर नहीं करता है, उसको व्यक्त नहीं करता है। तो लहर कैसे कोई मानेगा? तो लहर तो नहीं है, लेकिन जो नाराजगी का आप क्या करेंगे, उसको कैसे आप दबाएंगे? सड़क चलते लोगों से आप सवाल पूछते हैं, भाई क्या है सरकार से, आप सरकार के साथ हैं कि सरकार के खिलाफ हैं?
सरकार से डर कर, सत्ताधारी नेताओं से डर कर वो भले कह दे कि नहीं नहीं हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं जी, लेकिन वो कहता है कि महंगाई बहुत है, बेरोजगारी बहुत है, महामारी में बड़ी परेशानी हुई, अभी भी खेत जो है सांड चढ़ जा रहे हैं, जानवर पूरा का पूरा खेत डिस्ट्रॉय कर दे रहे हैं। तो ये चीजें लोग कह रहे हैं और खुलकर कह रहे हैं, इसमें डर नहीं रहे हैं लोग। लेकिन जब आप पूछते हैं कि किसको वोट दे रहे हो तो वो कुछ नहीं बताता, और बता भी देता है जो कार्यकर्ता है किसी पार्टी का, तो कार्यकर्ता या मुखर समर्थक ही बताते हैं। आम लोग अपनी जुबान से आमतौर पे ये नहीं बताते कि वो किसको वोट दे रहे हैं। ये बड़ी खूबसूरती है। तो इस चुनाव को अगर मैं एनालाइज करता हूं तो मैं देखता हूं कि ये जनता की नाराजगी का चुनाव है और बड़े राजनीतिक दलों द्वारा चुनाव को अपने पक्ष में मैनेज करने, यानी चुनावी बंदोबस्त बनाम चुनाव से चुनाव में जनता की नाराजगी का चुनाव है। एक तरफ नाराजगी है, दूसरी तरफ इलेक्शन मैनेजमेंट है, और सत्ताधारी दल इलेक्शन मैनेजमेंट में सबसे आगे दिखाई दे रहा है। यही देखना है कि ये चुनाव में जीतता कौन है, इलेक्शन मैनेजमेंट जीतता है चुनाव या जनता की नाराजगी जीतती है चुनाव। असल चुनाव इसी बात का है। लेकिन दोस्तों, हम किसी अन्य विषय पर जाएं इसके पहले आपको बता दें कि जिन सात, जिस सात, सातवें चरण में जहां चुनाव हो रहा है वो कुल नौ जिले हैं पूर्वांचल के, उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्से के। और ये जो नौ जिले हैं इनमें प्रमुख हैं आजमगढ़, गाजीपुर, जौनपुर, मऊ, चंदौली, मिर्जापुर, भदोही, सोनभद्र और वाराणसी। संजोगवश दोस्तों, मैं इसी इलाके से आता हूं। मेरा पैतृक जनपद गाजीपुर है, तो बचपन से इस इलाके को मैं थोड़ा दूसरे और जगहों या दूसरे और स्टेट्स के मुकाबले बेहतर ढंग से देखता समझता रहा हूं। हालांकि मैं दावा नहीं कर सकता क्योंकि वर्षों से मैं काफ़ी दूर हूं अपने इलाके से, लेकिन लगातार हमारी बातचीत होती रहती है लोगों से हर चुनाव क्षेत्र के। तो एक जर्नलिस्ट होने के नाते जितना मैंने ऑब्जर्व किया है इस पूरे इलाके में एक बेहतर चुनाव मैनेजमेंट के लिए बार बार देश के टॉप लीडर्स को उतरना क्यों पड़ा है? क्योंकि वैसे भी चौवन सीटें बहुत महत्वपूर्ण हैं। नौ जिलों की चौवन सीटें जो हैं उसमें अगर 2017 का इलेक्शन आप देखें दोस्तों तो बीजेपी को 29 सीट मिली थी अपने बल पर, और उसके जो सहयोगी दल थे उनको सात सीट मिली, समाजवादी पार्टी को 11 सीट मिली और बीएसपी को छह सीट मिली।
तो बड़े पैमाने पर भारतीय जनता पार्टी लेड अलायंस को 29 प्लस सेवन सीट मिली थी। लेकिन इस बार बीजेपी की टॉप लीडरशिप भी यह दावा नहीं कर सकती कि उसको उतनी सीटें मिलने जा रही हैं। जिसको जितनी सीटें मिलेंगी उसकी जीत या हार उतनी ही पक्की होगी। जिसको कम सीट मिलेगी उसकी हार पक्की होगी, जिसकी जीत मिलेगी उसकी जीत और और बड़ी होगी। ये इस इलेक्शन का, इस अंतिम चरण का एक बहुत बड़ा समीकरण है। जो पहले से जीतता आ रहा होगा उसकी जीत अगर इस चरण में भी होती है तो जाहिर है जीत लंबी बड़ी हो जाएगी, और जो पहले से हारता रहे रहा होगा अगर इस चुनाव इस इस चरण में भी वो एडजस्ट नहीं कर पाया, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें नहीं जीत जीत पाया, तो जाहिर है वो बहुत पिछड़ जाएगा। इसीलिए लोग मानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूक्रेन का इस क्राइसिस के इस दौर में एक वैश्विक संकट, और उस संकट में जहां भारतीय छात्र इतने बड़े पैमाने पर फंसे हुए हैं, अभी भी कुछ हजार छात्रों के आने के बाद भी कई हजार छात्र अभी भी यूक्रेन के अलग-अलग शहरों में फंसे हैं। इस क्राइसिस में भी प्रधानमंत्री ने दिल्ली छोड़कर ढाई दिन अगर बिताया इस इलाके में, दो ढाई दिन सिर्फ बनारस में, इस इलाके में तो कई बार वो आए, कई रैलियां किए, हर जिले में घूमते रहे लगभग प्रमुख प्रमुख जगहों पर, लेकिन अंतिम समय वो अपने चुनाव क्षेत्र क्यों आए? कहीं ऐसा तो नहीं कि उनका चुनाव क्षेत्र वाराणसी भी किला, जो अपने को कहते थे हिंदुत्व का किला, एक अयोध्या में हिंदुत्व का किला और दूसरी तरफ वाराणसी में, दोनों धार्मिक नगरी, अयोध्या में पहले हो चुका है चुनाव, तो क्या वाराणसी में भी हिंदुत्व का धार्मिक जो किला है, राजनीतिक किला जो है, वो वाकई हिल रहा था? तो क्या माना जाए, प्रधानमंत्री इतना वक्त जो देना पड़ा, चंदन टीका लगाना पड़ा, पूजा अर्चना करनी पड़ी टेलीविजन कैमरों के सामने, रोड शो करना पड़ा, डमरू बजाना पड़ा, क्या इसलिए कि वो उनको लगा या उनके समर्थकों ने उनको एडवाइस किया कि आपके बगैर भारतीय जनता पार्टी की डूबती नैया बनारस में नहीं बचेगी? क्या इसीलिए वो आए? क्योंकि अगर सीटों पे, खासकर शहरी सीटों में, अगर सभी सीटों पर कब्जा न होगा हुआ बीजेपी का, तो कहा यह जाएगा कि प्राइम मिनिस्टर के अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बीजेपी सारी सीटें हार गई। और बनारस दक्षिण का जो चुनाव है, दक्षिण की कॉन्स्टिट्यूएंसी जिसको दक्षिणी कहते हैं, वहां समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में बहुत कड़ा मुकाबला है। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कहा नहीं जा सकता है। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जो सिटिंग एमएलए हैं और मिनिस्टर हैं, उन्होंने अपनी जीत के लिए क्या नहीं किया। रैलियों में जाकर जनता से माफी तक मांगी, घर घर जाकर लोगों से माफी मांगी कि पांच साल उनसे गलतियां हुई हैं, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे चुनाव में फिर जिता दीजिए। सवाल है, जनता माफ करेगी? सवाल एक कॉन्स्टिट्यूएंसी और एक उम्मीदवार का नहीं है। उत्तर प्रदेश के हर एक इलाके में, और खासकर जिस इलाके की बात मैं आज कर रहा हूं, पूर्वांचल, लोग बेहद नाराज हैं भारतीय जनता पार्टी से, सत्ताधारी दल से, महंगाई के कारण, बेरोजगारी के कारण, महामारी के दौरान बद इंतजामी के कारण, और दलित और पिछड़ों की एक बड़ी आबादी आरक्षण के नियमों में जो हेराफेरी की गई उससे नाराज है। उनहत्तर हजार शिक्षकों, प्राइमरी और अपर प्राइमरी के नियुक्तियों में, शिक्षकों की नियुक्तियों में आरक्षण नियमों को धराशायी कर दिया। हिंदू हृदय सम्राट की सरकार, योगी महाराज को आरएसएस और बीजेपी ने हिंदू हृदय सम्राट कहा। वो अपने हर बड़े नेता को हिंदू हृदय सम्राट कहते हैं। पहली चीज तो सम्राट ही क्यों कहते हैं? डेमोक्रेसी में सम्राट का क्या मतलब है? भारतीय सम्राट भी क्यों कहा जाए? लेकिन वो नहीं, इससे भी नहीं, इससे भी नहीं वो संतोष करते, हिंदू हृदय सम्राट। लेकिन हिंदू हृदय सम्राट योगी महाराज ने स्वयं ही घोषित कर दिया एक बिरादरी के का नाम लेकर, जिसमें उनका जन्म हुआ, कि वो तो उस बिरादरी में पैदा होकर अपने को गौरवान्वित महसूस करते हैं। उन्होंने अपने को आइडेंटिफाई कर लिया। इससे बहुत नाराजगी भी जाहिर की गई। स्वयं बीजेपी के नेताओं को भी लगा कि अरे ये क्या कह दिया मुख्यमंत्री जी ने, हमने तो उनको हिंदू बनाया, वो तो जाति तक सीमित अपने को कर दिए, उन्हें तो हिंदू होने पर गर्व होना चाहिए था, ये जाति की बात क्यों करने लगे? तो दोस्तों, इस चुनाव की एक बड़ी विशेषता है कि बड़ी मेहनत से आरएसएस बीजेपी ने जो हिंदुत्व का मायाजाल बिछ, बिछा रखा था काशी से लेकर अयोध्या तक, वो मायाजाल इस चुनाव में टूटता नजर आया। बुरी तरह हिंदुत्व का मायाजाल भी टूटा है इस चुनाव में, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आकर्षण भी, उनके लच्छेदार जुमलेदार भाषणों का, जो लोगों को आकृष्ट करने का जो एक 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 दिखाई देता था असर, वो असर भी कम हुआ है।
ये बात मैं उनकी चुनावी रैलियां जो टेलीविजन चैनलों पर लाइव दिखाई जाती थी उनको देखकर कह सकता हूं, और आपने भी दोस्तों देखा होगा। तो इस चुनाव की दूसरी जो बड़ी विशेषता है, मैंने पहले बताया, ये चुनाव जनता की नाराजगी और सत्ताधारी दल के बंदोबस्त का चुनाव है, चुनावी बंदोबस्त का महारत हासिल है उसमें उसको। और दूसरी जो मैं विशेषता इसकी बता रहा हूं कि ये चुनाव हिंदुत्व के मायाजाल के टूटने का और प्रधानमंत्री मोदी की रैलियों के असर कम होने का चुनाव है। अब देखना होगा कि नतीजा क्या होता है। दोस्तों, एक और बात चलते चलते मैं आपको बताता हूं कि समाजवादी पार्टी हो या बहुजन समाज पार्टी हो या कांग्रेस पार्टी, कोई भी पार्टी है, पार्टियों के नेताओं, विपक्षी पार्टियों के नेताओं का अपना जो प्रयास है इस चुनाव को, इस चुनाव में अपनी स्थिति मजबूत करने का, वो उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना जनता का प्रयास है। जनता में जातिगत विभाजन पहले के मुकाबले कम है। इस बार सामुदायिक एकता बनी है पिछड़ों में, अति पिछड़ों में एक बृहत्तर एकता उभरी है। यही कारण है कि समाजवादी पार्टी का जो सामाजिक गठबंधन है, अगर उसको आप देखें तो वो बीजेपी की कथित सोशल इंजीनियरिंग से बड़ा हो गया है। बीजेपी की कथित जो सोशल इंजीनियरिंग है उसके मुकाबले समाजवादी पार्टी को एक बड़े सामाजिक गठबंधन का समर्थन मिलता दिख रहा है। अगर ये ईवीएम्स तक इंटैक्ट रहा तो इस चुनाव के नतीजे पहले के नतीजों से डिफरेंट होंगे। अगर चुनावी बंदोबस्त में यह जो स्थिति है वो कहीं ठहर गई तो नतीजा अलग भी हो सकता है। लेकिन ले देकर अगर आज की तारीख में हम बात करें तो ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद मुश्किल हो गया है। तो दोस्तों, हम फिर आपसे मिलते रहेंगे चुनाव तक। मतदान अभी होना है और फिर मतगणना के दिन भी। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।